Hello back guys, स्वागत करता हूं मैं आपका एक अनदर वीडियो में। और ये हमारा video last island of survival unknown 50 days, इसका पूरा नाम है ये गाइस। तो मैं आपको बता दूं, इसको इसको कई लोग जो है last day of rule survival के नाम से भी बोलते हैं और कई लोग जो है जो guys last island of survival भी बोलते हैं। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है हम लोग किन किन नामों से इसे जानते हैं। सो गाइस मैं आपको बता दूं, इसके डाउनलोडिंग का जो प्रोसेस होता है उसके बारे में आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो कितने लोग होते हैं ये नहीं जानते कि नहीं इसको डाउनलोड कैसे करना है या फिर कैसे डाउनलोड करूं, या फिर डाउनलोड करने भी चले जाते हैं बाद में इनको दिक्कत आ जाती है। क्योंकि हमें क्या होता है गाइस कि रेगुलर जो है डेढ़ जी बी डाटा मिलता है, मैक्सिमम अस्सी से पचासी परसेंट लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ डेढ़ जी बी डाटा पे रहते हैं, I mean per day का उनका डाटा रहता है। तो उन लोगों के लिए स्पेशली है गाइस, ताकि वो लोग समझ जाएं कि कैसे क्या होगा। सो मैं बताता हूं आप लोगों को फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस कि आपको करना क्या रहता है। पहले तो अगर आप लोग जो है नॉर्मली प्ले स्टोर में जाएंगे इस तरीके से, चलिए मैं प्ले स्टोर दिखा देता हूँ आपको। सो यहाँ पे प्ले स्टोर में मैं आ चुका हूँ और यहाँ पे आप, आप लोग जो है अपना गेम को जो है सर्च मार सकते हैं, आ, ऐसे आइसलैंड ऑफ survival लिख सकते हैं या फिर जो भी लिख सकते हैं, वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, या फिर last day of rule survival direct लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। किसी भी नाम से सर्च मारने पे ये आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, यहाँ पे देखिए कुछ भी लिख सकते हैं हम लोग, अपने ऊपर है वो लिख के आ जाएगा। ये देखिए ये गेम हमारा आ चुका है। मैं आपको बता दूँ तो फिलहाल के लिए यहाँ पे जो इसका एमबी का साइज़ होगा वो करीब करीब 1.7 जीबी या फिर 1.9 जीबी के आसपास जो है इसका एमबी का साइज़ आ जाएगा। यहाँ पे फिलहाल के लिए इस प्ले स्टोर में अगर आप लोग जो है यहाँ से डाउनलोड करते हैं डायरेक्ट, तो यहाँ पे आपको पड़ जाता है करीब करीब मान के चलिए कि दो से ढाई जी बी लग जाता है आपको सिर्फ इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के लिए। और फिर उसके बाद जो गाइस आप लोग जब इसको डाउनलोड कर लेते हो, बट इससे पहले मैं आपको कुछ और चीज़ें बता दूं, जैसे मैं यहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या होती है, किस फ़ोन में ये वर्क करेगा। तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या है कि यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन पाँच से ऊपर रहना चाहिए, पाँच या पाँच से ऊपर रहना चाहिए। और इसके अलावा यहाँ पे कैपेबिलिटी भी दिखा देगा आपका कि वर्जन कौन सा है, वर्क किस डिवाइस में करेगा वगैरह वगैरह। यहाँ पे देखिए आप लोग इस तरीके से गेम को इंस्टॉल करके ऑन करेंगे तो यहाँ पे कैपेबिलिटी ऑफ your device करके ऐसे लिखा हुआ आएगा और ये यहाँ पे आपके डिवाइस की डिटेल के साथ साथ सारी चीज़ें बता देगा कि आपके डिवाइस में ये वर्क करेगा कि नहीं करेगा। ठीक है, तो यहाँ से आप लोग चेक कर सकते हैं अपने अपने डिवाइस की कैपेबिलिटी के साथ। और मैं आपको बता दूं अभी जस्ट मैंने क्या बोला आपको कि 1.7 जीबी या फिर 1.9 जीबी या फिर सब मिला जुला के मान के चलिए अगर आप लोग डाउनलोड करना स्टार्ट करेंगे मोबाइल डाटा से तो एटलीस्ट ढाई जीबी तो आपको सिर्फ और सिर्फ प्ले स्टोर में लग जाएंगे इसको इस, इसको डाउनलोड करने के लिए गाइस। ठीक है, अभी मान लीजिए आपने जो है ढाई ढाई जी बी वेस्ट कर लिया, अपना डाउनलोड कर लिया दो दिन का बचा के। ठीक है, अभी रात को बारह बजे तक वेट किए, बारह बजे से एक घंटा पहले डाउनलोड पर लगा दिए, फिर आज का भी डाटा गया, कल का भी डाटा गया, मतलब दो दिन का डाटा गया हमारा। ठीक है, अब क्या सीन है गाइस, आपने डाउनलोड कर लिया, आप बहुत खुश हैं, आपने गेम को स्टार्ट किया, स्टार्ट करते ही आपको गाइस फिर से डाउनलोडिंग दिखाएगा। इसमें डाउनलोड होता है वन पॉइंट सेवन जी बी, यानी कि मान के चलिए ऑलमोस्ट दो जी बी का फिर से डाउनलोड दिखाएगा आपको। जस्ट स्टार्टिंग में ही आपने अभी तक सिर्फ गेम डाउनलोड किया, आप गेम के अंदर की सारी चीज़ें डाउनलोड होगी, मतलब डाटा डाउनलोड होगा गेम का। तो वन पॉइंट सेवन जी बी वैसे ही स्टार्ट हो जाएगा डाउनलोडिंग करना, तो वो सारा का सारा डाउनलोड होगा। तो मान के चलिए उसमें कुछ नहीं तो मिनिमम दो टू पॉइंट टू जी बी, मतलब दो जी बी से प्लस लग जाएगा उसमें। तो अभी तक टोटल आपका कितना जी बी खत्म हो गया, करीब करीब चार साढ़े चार जी बी या फिर पाँच जी बी तक खत्म हो चुका है आपका। बट गाइस अभी जस्ट आपने इतना डाउनलोड किया, अभी तो आपका नॉर्मली हुआ, गेम आपका डाउनलोड हुआ, प्लस आपने जो इसके अंदर की डाटा सारी डाउनलोड की, ठीक है, अभी जस्ट इतना डाउनलोड किया आपने। बट इसके बाद जब आप लोग फिर से एक बार बोलेगा आपको रीस्टार्ट करने के लिए, एक बार जैसे ही आप लोग इसको रीस्टार्ट करेंगे फिर से पाँच सौ एम बी का डाउनलोड होगा। वो क्या होगा कि वो update का डाउनलोड होगा आपका, तो पाँच सौ, पाँच सौ एम बी का डाउनलोड होगा। टोटल कितने जी बी हो गए, एटलीस्ट मान के चलिए आपको मिनिमम पाँच, पाँच जी बी तो यूं ही खत्म हो जाएंगे, मिनिमम छः जी बी रहना चाहिए, एटलीस्ट छः साढ़े छः जी बी आपके पास इंटरनेट है तो आप लोग जो है last day of rule survival या फिर आइसलैंड ऑफ survival को डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइस छः जी बी तो मैं मिनिमम बता रहा हूँ, अगर आप लोग रिसोर्स वगैरह नहीं डाउनलोड करेंगे तब। जी हाँ गाइस, अगर आप लोग गेम का रिसोर्स वगैरह नहीं डाउनलोड करते हैं तो आपको मिनिमम छः जी बी साढ़े छः जी बी रहना ज़रूरी है। अगर आप लोग जो है रिसोर्स वगैरह भी डाउनलोड करना शुरू कर देंगे तो मान के चलिए आपको टेन जी बी प्लस चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे रिसोर्स देखिए एक पंद्रह सौ एम बी, एक आठ सौ एम बी, चार सौ तीस एम बी, संतानवे एम बी, यहाँ पे ढाई सौ एम बी था, यहाँ पे ढाई सौ एम बी था आई थिंक, ऐसा ऐसा कर करके आपको आएगा। तो मिनिमम मान के चलिए कि रिक्वायरमेंट कितनी चाहिए टोटल गाइस, अगर आप लोग फुल्ली गेम का मजा लेना चाहते हैं, रिसोर्स वगैरह सब डाउनलोड करके मिनिमम दस जी बी लग जाएंगे। और बात कर रहे हैं इसके स्पेस की, तो आपको एटलीस्ट जो है आपके फ़ोन में मिनिमम कुछ नहीं तो कम से कम दस जी बी तो इसके लिए देना ही देना पड़ेगा। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि टोटल दस जी बी लग जाएंगे, मतलब मान के चलिए कि आपको एटलीस्ट दस जी बी तो देना ही पड़ जाएगा, तभी आप लोग जो इस गाइस गेम को अच्छे से खेल पाएंगे और साथ साथ और साथ साथ गाइस इस गेम का मज़ा भी ले पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें थी डाउनलोडिंग का रिक्वायरमेंट वगैरह गाइस। तो अगर आप लोग इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो बी अवेयर रहिए कि आप लोगों को क्या क्या कौन कौन सी चीज़ें लगेगी। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए। और डाउनलोड करने से पहले अगर आपका कोई फ्रेंड डाउनलोड करना चाहता है तो इस वीडियो को उसके साथ शेयर जरूर करिए, ताकि उसको भी पता चल सके भाई कि कितना जीबी एग्जैक्टली लगने वाला है इसे डाउनलोड करने के लिए।